Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप Cardigan, Jacket, koti, long sweater, gents half sweater, gents full sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, Cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। ये चार फंदे उल्टे बुने। अब देखिए इन चार फंदों में से देखिए आगे के दो फंदे हमने ऐसे लेफ्ट नीडल में उतार लेने हैं, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर इन दो फंदों को राइट नीडल में उतार लेंगे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और चार। ये देखिए ये चार फंदे उल्टे बुने। अब देखिए इन चार फंदों में से देखिए आगे के दो फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारने हैं, फिर धागा पीछे करेंगे और इन दो फंदों को राइट नीडल में वापस उतार लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। ये चार फंदे हमने उल्टे बुन दिए। फिर देखिए आगे के दो फंदे हमने ऐसे लेफ्ट नीडल में उतार लेने हैं, धागा पीछे करेंगे, फिर देखिए जो फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारे उनको वापस हम राइट नीडल में उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर इन दो फंदों को देखिए ऐसे लेफ्ट नीडल में उतार लेंगे, धागा पीछे, फिर इन दो फंदों को देखिए वापस हमने राइट नीडल में उतार लेना है और लास्ट का फंदा हम सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को ये देखिए उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
ये बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने पलटा के बुनने, पीछे का फंदा आगे लाएंगे और आगे का फंदा ऐसे पीछे ले जाएंगे। ये देखिए, और एक एक करके इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, फिर देखिए नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है, आगे का फंदा पीछे और पीछे का फंदा आगे। तो बैक साइड से देखिए पीछे का फंदा आगे लाएंगे और आगे का फंदा देखिए फ्रंट साइड से ही हमने पीछे ले जाना है और एक एक करके इन दो फंदों को भी सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, ये चार फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है चार फंदों में। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे और फर्स्ट नंबर का फंदा पीछे ले जाएंगे और एक एक करके इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। बैक साइड की तरफ से देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे और फ्रंट साइड की तरफ से आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। ये देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। फिर नेक्स्ट देखिए चार फंदों में सेम प्रोसेस रिपीट होगा। ये पीछे का फंदा आगे लाएंगे फ्रंट साइड की तरफ से और आगे का फंदा बैक साइड की तरफ से पीछे ले जाएंगे। ये देखिए, ये दो फंदे सीधे बुने एक एक करके। फिर देखिए नेक्स्ट दो फंदों को पलटा लेंगे। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा हमने बैक साइड से आगे लाना है और आगे का फंदा हमने आगे की साइड से पीछे ले जाना है। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा और साथ में शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट हमने छह फंदे उल्टे बुन लेने, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ये छह फंदे उल्टे बुने। अब इन छह फंदों में से देखिए आगे के दो फंदे हमने ऐसे लेफ्ट नीडल में उतार लेने हैं, फिर धागा पीछे करेंगे और इन दो फंदों को वापस ऐसे राइट नीडल में उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए चार फंदे उल्टे बुने। अब इन चार फंदों में से देखिए आगे के दो फंदे लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, धागा पीछे, फिर देखिए इन दो फंदों को वापस राइट नीडल में उतार देंगे, धागा अपनी साइड। फिर देखिए नेक्स्ट हमने चार फंदे उल्टे बुन लेने हैं। ये देखिए चार फंदे उल्टे बुने, फिर आगे के दो फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारने हैं, धागा पीछे, फिर इन दो फंदों को वापस राइट नीडल में उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो को हमने बैक साइड से सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमने चार फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। ये देखिए इन दोनों फंदों को हमने एक एक करके सीधा बुन लेना है। नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। बैक साइड की तरफ से पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा फ्रंट साइड से पीछे ले जाएंगे ऐसे, और एक एक करके इन दो फंदों को भी सीधा बुन लेंगे। तो देखिए चार फंदों में हमारा पैटर्न आने लग गया। नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है।
पीछे का फंदा आगे, आगे का फंदा पीछे। फिर देखिए पीछे का फंदा बैक साइड की तरफ से आगे लाएंगे, आगे का फंदा आगे की साइड से पीछे ले जाएंगे। ये देखिए नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। पीछे का फंदा पहले बुनेंगे, फिर आगे का फंदा बुन लेंगे। फिर देखिए ये पीछे का फंदा बैक साइड की तरफ से पहले बुनेंगे, आगे का फंदा ये देखिए आगे की साइड से बाद में बुनेंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। बैक साइड से जो टेंथ रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट और शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.